दोस्तों मैं आज आपके लिए लेके आया हूँ 1200 स्क्वायर फीट में एक बना हुआ घर जो कि है pcmc pune मोशी में।
दोस्तों हम लोग नोटिस कर रहे हैं कि आप हमारे चैनल पर प्रॉपर्टी के सभी वीडियोस पूरी तरह देख रहे हैं, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे। इसमें आपका ही नुकसान है क्योंकि हम लोग डेली नई नई प्रॉपर्टी के वीडियोस डालते रहते हैं और उसका नोटिफिकेशन आप नहीं मिलता और आप जो प्रॉपर्टी खोज रहे हैं वो प्रॉपर्टी मिस कर देते हैं। तो दोस्तों तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन के बटन को क्लिक करके ऑल करें, जिसकी वजह से हमारी सभी प्रॉपर्टी की नोटिफिकेशन आपको डेली मिलती रहे। और अभी तक आपने हमें टेलीग्राम पर सब्सक्राइब नहीं किया तो टेलीग्राम पे भी सब्सक्राइब करें।
दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम लोग इस घर के लोकेशन की, आपको पूरे घर का टूर देने वाले हैं और बात करेंगे प्राइस और डॉक्यूमेंट की। तो वीडियो को आखिर तक देखिए, कहीं भी स्किप मत करिए और स्किप करके कृपया करके वही चीज़ें ना पूछिए जो हम लोग ऑलरेडी आपको वीडियो में बता चुके हैं। Welcome back to the channel prime property india में आपका हार्दिक स्वागत है, जो कि ज़बरदस्त ऐसा ये घर होने वाला है। दोस्तों अगर लोकेशन के बारे में बात करेंगे तो इसका जो लोकेशन है ये आता है pcmc में मोशी में, और काफ़ी अच्छे और प्राइम लोकेशन पर ये घर है दोस्तों। और आजू बाजू में भी आप देख रहे हैं काफ़ी कुछ अच्छा यहाँ पर बना हुआ है, हर जगह आपको घर वगैरह दिखेंगे। काफ़ी अच्छा ऐसा ये लोकेशन है दोस्तों, आप देख पा रहे हैं रोड भी काफ़ी अच्छा है। दोस्तों ये जो घर है ये आता है pcmc में, पिंपरी चिंचवड़ महानगर पालिका, जो कि pune में आता है।
बात करेंगे अगर इसके लोकेशन की तो लोकेशन काफ़ी अच्छा है। pune नासिक हाईवे को लगकर है ये प्रॉपर्टी, मात्र 500 मीटर पर ये प्रॉपर्टी आता है।
दोस्तों अगर आप देखेंगे तो इसके आजू बाजू में भी काफ़ी आपको डेवलपमेंट दिख रहा है। बाजू में भी देखेंगे तो एक बड़ा बिल्डिंग आ रहा है। इसके आजू बाजू में अगर इस लोकेलिटी के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पर काफ़ी बड़े-बड़े बिल्डर्स ऑलरेडी आए हुए हैं, जिनके काफ़ी बड़े-बड़े ऐसे प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं।
दोस्तों अगर यहाँ पर इस लोकेशन पे आप वन बी एच के लेते हैं तो वन बी एच के का जो प्राइस है वो थर्टी टू फोर्टी लैक्स के बीच में आ जाता है। और ये जो मैं आपको ट्वेल्व हंड्रेड स्क्वायर फीट का जो घर दे रहा हूँ ये काफ़ी रीजनेबल होने वाला है। तो वीडियो को आखिर तक देखिए, प्राइस वगैरह भी हम लोग आगे डिस्कस करने वाले हैं।
तो चलिए दोस्तों हम लोग अभी इस घर का टूर शुरू करते हैं, जिसमें आपको डिटेल में पता चलेगा किस तरीके से रूम्स हैं, क्या है, ये सब चीज़ें आपको डिटेल में भी पता चलने वाला है।
और घर के बारे में बात करेंगे तो टोटल 1200 स्क्वायर फीट का प्लॉट एरिया है, जिसमें 1000 स्क्वायर फीट में इन्होंने इनका कंस्ट्रक्शन किया हुआ है। और आप हॉल भी देख पा रहे हैं काफ़ी बड़ा और काफ़ी ह्यूज ऐसा ये हॉल। अपने खुद के नेटिव प्लेस जाना चाहते हैं और आगे का जो जीवन है वो अपने फैमिली में स्पेंड करना चाहते हैं, इसीलिए वो ये घर बेच रहे हैं। और यही कारण है कि ये घर मेंटेन नहीं रख पाते हैं, क्योंकि सिर्फ दोनों ही रहते हैं। और इसीलिए अगर आप ये घर लेते हैं तो काफ़ी अच्छा मेंटेन हो सकता है, काफ़ी अच्छा आप इसको कलर कॉम्बिनेशन वगैरह कर सकते हैं, क्योंकि ऑलरेडी बना हुआ है घर, आपको रेडीमेड मिल रहा है। और अगर आप चाहते हैं कि नहीं ये मुझे नहीं चाहिए तो आप इसको डिमोलिश करके भी अपना घर बना सकते हैं, क्योंकि अगर इस एरिया में प्लॉट के बारे में बात करेंगे तो ये pcmc पिंपरी चिंचवड़ महानगर पालिका में आता है, तो यहाँ पर प्लॉट के रेट काफ़ी हाई फाई है। थर्टी फाइव टू फोर्टी लैक्स के बीच में यहाँ पर प्लॉट की कीमतें चल रही हैं। और इस वजह से अगर आप इसको डिमोलिश करके भी इसको बनाना चाहते तो भी आप काफ़ी अच्छे तरीके से इसको बना सकते हैं।
और काफ़ी अच्छा घर है दोस्तों। मैं तो कहूँगा कि अगर इसको डिमोलिश नहीं भी करते हैं और आप वन बी के फ्लैट यहाँ पर अगर फोर्टी लैक्स में ले सकते हैं तो ये घर आप लेंगे और इसको थोड़ा सा अच्छा बनाएंगे और अगर रेंट पर भी देंगे तो मिनिमम आपको थर्टी से forty thousand rupees per month शुरू हो सकता है। क्योंकि मोशी की तो मोशी के आजू बाजू में अगर आप देखेंगे तो काफ़ी बड़ा इंडस्ट्रियल एरिया है जहाँ पर बहुत से एम्प्लॉयज़ रहते हैं और उसकी वजह से आपको ये घर रेंट पे देने के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाला। देखेंगे तो काफ़ी अच्छा रेंट आपको यहाँ पर मिल सकता है। मैं घर का आपको पूरा दिखा रहा हूँ, उसका कारण ये है दोस्तों क्योंकि आपको भी समझना चाहिए किस तरीके का ये घर है, क्या है और यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, ये आपको आइडिया आना चाहिए। तो ये है इसका किचन, जैसे मैंने आपको बताया एक हॉल और एक किचन है। और इसी के बगल में आप जो देख रहे हैं, ये जो गली दिख रही है, इसमें आपको देखेंगे तो यहाँ पर दो रूम मिल रहे हैं जो कि दो इंडिविजुअल रूम है। अभी आप जो देख रहे हैं ये है इसका फर्स्ट रूम, जिसका रेंट फाइव थाउजेंड रुपीज़ आता है। काफ़ी अच्छा और बड़ा ऐसा रूम है दोस्तों। दोस्तों अगर आप फ्लैट लेते हैं तो one B H K flat forty lakhs में लेने के बाद आपको या तो आप खुद वहाँ रह सकते हो या तो आप टेनेंट को रख सकते हो। अगर टेनेंट को रखेंगे तो टेन थाउजेंड रुपीज़ आपको पर मंथ आएगा और अगर आप खुद रहेंगे तो कुछ नहीं मिलेगा। अभी हम लोग जो देख रहे हैं दोस्तों ये है इसका सेकेंड रूम, इसका भी five thousand rupees per month rent आता है दोस्तों। ये जो दो रूम है इनके टेनेंट के लिए यहाँ पर दो टॉयलेट बाथरूम भी बनाए गए हैं, आपको मैं अभी दिखाता हूँ। ये जो सामने आप देख रहे हैं ये पहला टॉयलेट बाथरूम और ये है इसका सेकंड टॉयलेट बाथरूम। इसके ऊपर जो है टेरेस आता है दोस्तों, काफ़ी अच्छा और काफ़ी ह्यूज ऐसा टेरेस है। तो मैं आपको जो बता रहा था कि अगर आप घर लेते हैं तो उसका फ़ायदा क्या है, एक तो आप खुद भी रह सकते हैं, प्लस आप अपने घर में टेनेंट भी रख सकते हैं, जिसका एक्स्ट्रा इनकम आपका बहुत अच्छा हो जाता है, जो कि फ्लैट में नहीं होता है। या तो फ्लैट में आप खुद रहना है या तो फिर रेंट पर देना है। ये आप देख रहे हैं इसका काफ़ी बड़ा ऐसा ये टेरेस है दोस्तों, पानी का टंकी वगैरह सब कुछ लगा है। और ये जो बाजू में आपको घर दिख रहा है दोस्तों, ये पहले दोनों दोस्त थे, ये दोनों दोस्तों ने मिलके प्लॉट लिया था, एक प्लॉट बड़ा लिया था जिसमें कि 1200 स्क्वायर फीट का इनको आया, 1200 स्क्वायर फीट का बाजू वालों का आया। तो जो बाजू का आपको दिख रहा है, जो आप दीवार देख रहे हैं, इस दीवार को लेके ही आप घर चढ़ाना चाहते हैं तो चढ़ा सकते हैं। इसका भी आपको पैसा आपका बच रहा है, क्योंकि आपको सिर्फ तीन वॉल लगाना है, चौथी वॉल ऑलरेडी आपको लगी हुई है। और ये सामने आप देख रहे हैं आम का पेड़ भी है। काफ़ी अच्छा ऐसा ये घर है दोस्तों। अगर आप इसको लेना चाहते हैं तो ज़रूर आप हमसे संपर्क करेंगे। दोस्तों ये है मोशी चौक, जो कि काफ़ी फेमस ऐसा चौक है दोस्तों। यहाँ से अगर बात करेंगे इस घर की तो मात्र डेढ़ किलोमीटर पर ये घर आता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और अभी जो देख रहे हैं ये है भोसरी। भोसरी से मात्र ये आता है साढ़े तीन किलोमीटर पर, बहुत ज़्यादा दूर नहीं है। यहाँ से भी आपको बसेस वगैरह की सभी सुविधाएं अवेलेबल है। दोस्तों ये जो घर है लीगली काफ़ी स्ट्रांग है, लेकिन फिर भी आप अपने वकील से, आप अपने एडवोकेट से एक बार पूरे डॉक्यूमेंट चेक कराने हैं आपको, और अगर आपको ये डॉक्यूमेंट वगैरह सब समझ में आते हैं तभी आप आगे जा सकते हैं। घर काफ़ी अच्छा है, 1200 स्क्वायर फीट में बना हुआ घर है और काफ़ी अच्छे लोकेशन पे है। इस लोकेशन पे मैंने जैसे आपको बताया कि अगर प्लॉट भी लेते हैं तो काफ़ी महंगा आता है और पिंपरी चिंचवड़ महानगर पालिका में होने की वजह से आपको इस घर को एनए होने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये ऑलरेडी पिंपरी चिंचवड़ महानगर पालिका में है। तो काफ़ी अच्छा ऐसा घर है। ये जो आप अभी रोड देख रहे हैं ये इस प्लॉटिंग का रोड है और आजू बाजू में भी आप देखेंगे तो काफ़ी स्कीम्स वगैरह, काफ़ी प्रोजेक्ट वगैरह बन रहे हैं, काफ़ी अच्छा है। ये बीच का रोड वगैरह आप देख रहे हैं, लेफ्ट राइट में भी आप देखेंगे तो काफ़ी डेवलप है, काफ़ी लोगों ने अपने घर बांधे हुए हैं। ये आप देख रहे हैं नया किसी का घर बन रहा है, तो काफ़ी अच्छा ऐसा जगह है दोस्तों। तो अगर आपको ये विज़िट करना है, देखना है तो दिए गए नंबर पर ज़रूर संपर्क करें और हो सकता है हमारा फ़ोन ना लगे, इसीलिए डिस्क्रिप्शन में एक गूगल फॉर्म दिया गया है, उसको फिलअप करिए तो हम लोग तुरंत आपको कॉल करेंगे और आपको प्रॉपर्टी विजिट करवाएंगे। Thanking you for watching, have a good.